नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीओपी हिंदी पर। मैं हूं आपके साथ Mayank Tiwari. कल शाम करीब सात बजे खबर आती है कि 2000 के नोट पर पाबंदी लगा दी गई है। ये पूरी तरह से क्या है इसमें मामला और किस तरह से ये सब सारी चीज़ें होती हैं, इसे थोड़ा सा सबसे पहले आप समझते चलिए। दरअसल में 2000 के नोट को लेकर आरबीआई ने ये निर्देश दिया है कि सितंबर तक इन नोटों को बदला जा सकता है। एक बार में बीस हज़ार रुपये तक की अमाउंट आप एक्सचेंज कर सकते हैं और कहीं से कोई इस तरह की बात नहीं है जिससे बहुत ज़्यादा जो है घबराया जाए या बहुत इस तरह का पैनिक माहौल क्रिएट किया जाए। इसको लेकर हम यहाँ पर न्यूज़ रूम में हैं। हम लगा लगातार अपने लोगों से बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से लोग इसे देखते हैं और क्या कुछ उनका जो है इस पर रिएक्शन है। हम सबसे पहले रौनक से बात करेंगे और रौनक से जानने की कोशिश करेंगे कि रौनक क्या कुछ किस तरह से देखती हो 2000 का नोट जो बंद किया गया है या इस पर जो पाबंदी लगाई गई है। तो 2019 के बाद से कहीं ना कहीं जो है ये नोटों का जो छपाई हो रही थी उस पर भी पाबंदी लगी थी, तो उस कहीं ना कहीं इसको रोकने की कवायद पहले से ही चल रही थी। तो अब जो कुछ फैसला लिया गया इसको किस तरह से आप देख रही हो?
वैसे भी मार्केट में 2000 के नोट जल्दी दिख भी नहीं रहे थे और जिन लोगों के पास थे उनके लिए मुसीबत ही थी क्योंकि खुले मिल नहीं रहे थे। मार्केट का हाल ये है कि 50 के खुले मांगो तो भी अलग अलग रिएक्शंस आते हैं, तो 2000 के नोट तो बहुत बड़ी बात हो गई। सही फैसला है।
नेहा, क्या कुछ कहना चाहोगी कि 2000 के नोट जो जिस तरह से आरबीआई ने जो फैसला लिया है इस पर क्या कुछ आपका ओपिनियन है? कहीं ना कहीं अब तक जो भी कार्रवाई हुई है, चाहे इनकम टैक्स की तरफ से हो, सीबीआई की तरफ से हो, ईडी की तरफ से हो, तो 2000 की नोटों की खेप बरामद होती थी और उसके तहत जो है एक बड़ा अमाउंट निकलता था। तो कहीं ना कहीं इस पर तो कंट्रोलिंग लगेगी और साथ ही साथ में जो आम जनमानस है उन पर कितना इसका असर पड़ेगा, क्योंकि नोटों को बदलने का भी एक एक समय सीमा निर्धारित की गई है, तीस सितंबर तक बड़ा समय है, उसमें आप नोट एक्सचेंज कर सकते हैं। किस तरह से आप देखती हैं?
देखिए, पहली बात तो मेरे हिसाब से 2000 के नोट आने ही नहीं चाहिए थे, लेकिन उन्होंने लेकर आए तो ऐसा होता है कि हम जो आम जनता है ना उसके लिए 2000 का नोट बहुत बड़ी वैल्यू देता है। आ, आम जीवन में हम इतनी जल्दी 2000 खर्च नहीं करते, हमें चंद सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये के लिए एक 2000 के नोट का एक्सचेंज करना ना बहुत बड़ी बात होती है, कहीं मिलते ही नहीं थे। तो अब उन्होंने फ़ैसला लिया है कि 2000 के नोट बंद करने हैं, तो फ़ैसला बिल्कुल सही है। आने ही नहीं चाहिए थे हमारे, मेरी अ, मेरे अकॉर्डिंग तो आने ही नहीं चाहिए थे। अब उन्होंने बंद कर दिया तो बहुत अच्छी बात है।
इस पर आने नहीं चाहिए थे, आने चाहिए थे, इस पर केंद्र सरकार की अलग अलग दलील हैं। लोगों का ये कहना है कि उनके मंत्रियों का, तमाम लोगों का ये कहना है कि नोटबंदी के बाद जिस तरह की चीज़ें हुई, और तमाम सब सारी चीज़ें बिल्कुल सब सारी मतलब जो आर्थिक गतिविधियाँ थी उन पर कहीं न कहीं स्थिरता पूरी तरह से हो गई। तो इसको लेकर 2000 के नोटों को निकाला गया और साथ ही साथ में 2019 के बाद छपाई भी बंद हो गई। तो कहीं न कहीं पहले से ही एक रणनीति तैयार थी, एक स्ट्रेटजी बनी हुई थी कि इन नोटों पर जो है पाबंदी करनी है, इन नोटों को बैन करना है। तो उसको लेकर अभी अभी जो ये सब सारी चीज़ें हुई हैं, इसके बाद से लगातार ये भी विपक्ष के नेता हमलावर हैं। लोगों का ये कहना है कि बिल्कुल जो ये फैसला लिया गया वो भी गलत है, नोटबंदी ही नहीं करनी चाहिए थी। तो नोटबंदी को लेकर और 2000 के नोटों पर जो पाबंदी लगाई गई है, कहीं न कहीं ये दो अलग अलग मुद्दे हैं। तो इनमें कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि ये फिर से वही वाली रणनीति चली है जो नोटबंदी है। ये चीज़ें बिल्कुल थोड़ा सा हट के हैं, इस पर क्या कुछ आपका रिएक्शन?
सर अ, हर इंसान की अपनी अपनी सोच होती है। अ, मोदी जी ने अगर ये फ़ैसला लिया था पहले नोटबंदी का तो उनके अकॉर्डिंग तो यही था कि हम भ्रष्टाचार कम कर रहे हैं। आज भी अगर ये फ़ैसला लिया है तो यही सोच के लिया है कि भ्रष्टाचार कम होगा, लेकिन मेरे हिसाब से ना पहले कम हुआ था ना आज कम हुआ है।
चलिए कुमुद से बात करते हैं। कुमुद, अभी अभी इस पर जो है एक आपका पैकेज भी तैयार कर रही थी, क्या कुछ आपने देखा, क्या कुछ समझा और आपके हिसाब से क्या है दो हज़ार नोट, दो हज़ार के नोट के पीछे की जो पाबंदी लगाई गई है, इसके पीछे की केंद्र सरकार की क्या रणनीति है, आरबीआई इसके तहत जो है क्या कुछ करना चाह रही है, क्या किस तरह से देख रही है?
जब 500 और हज़ार के नोट बंद हुए थे तो वो अचानक से फैसला आया था आठ बजे और फिर ये हुआ था कि अब आप जल्दी से कर दीजिए, ये वैलिड नहीं है। लेकिन इसमें हमें ये अच्छा है कि तीस सितंबर तक का आपको टाइम मिला है जिसके पास हो और ज़्यादातर मुझे नहीं लगता है जिस हिसाब से कम होते गए हैं नोट क्योंकि 2019 के बाद नोटों की छपाई कम हो गई थी 2000 की तो बहुत लोगों के पास सीमित होंगे जो कि जमा करवा सकेंगे। और मुझे नहीं लगता कि निम्न स्तर के जो होंगे लोग उनके पास इतने दो हज़ार के नोट होंगे तो ज़्यादा जो बड़े लोग होंगे उन्हीं के पास। तो मुझे नहीं लगता मध्यवर्गीयों को कोई फ़र्क पड़ेगा इससे और काफ़ी अच्छा टाइम मिल गया तीस सितंबर तक।
मिडिल क्लास के लोगों को कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसा कहना है कुमुद का। चलिए हमारे साथ में एक और भाई साहब, इनसे हम बात करते हैं। क्या कुछ कहना चाहेंगे इस बार जो है 2000 के नोट को लेकर जो कुछ खबर कल शाम को निकल कर सामने आ रही है?
सर ये तो एक अच्छा फैसला है आरबीआई का। बेसिकली पहले तो गवर्नमेंट को 2000 का नोट लाना ही नहीं चाहिए था। अगर वो लाए हैं तो आम आदमी के पास कितना नोट होगा आप खुद समझ सकते हैं, दो चार छः आठ। ये सबसे अच्छा फैसला है कि जैसे बिजनेसमैन हो गए, करप्ट अधिकारी हो गए या नेता हो गए, उनके पास ये 2000 के नोट ज़्यादा मिलेंगे। तो ये बंद करने से क्या होगा, एक भ्रष्टाचार जिन्होंने पैसा डंप किया है उनकी कमर टूटेगी और ये देश के लिए ठीक होगा।
चलिए और लोगों से बातचीत करके उनकी राय जानते हैं। अंशुमन है हमारे साथ, अंशुमन से हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि 2000 के नोट को लेकर जिस तरह से कल शाम को खबर आती है तो उसको लेकर फिर क्या कुछ आगे की जो है रणनीति बनेगी और किस तरह कितना फैसला आप इसे सही मानते हैं कि ये कितने हद तक ये फैसला सही है?
सर मुझे लगता है ये स्कीम है सर, एक्चुअली ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के लिए, क्योंकि कॉमन इंसान के पास 2000 के नोट होते कहाँ पे हैं, जिनके पास होंगे उनके लिए स्कीम है, क्योंकि आरबीआई की फिर से स्टेटमेंट आ जाएगी जैसे पिछली बार आई थी कि 95 99 परसेंट वापस आ चुके हैं नोट्स, तो क्या हमारे इंडिया में उतनी परसेंट ब्लैक मनी थी क्या? तो ये स्कीम है ब्लैक टू वाइट करने के लिए, मुझे जितनी
लेकिन जहाँ तक अगर देखा जाए तो ये केंद्र एक मतलब दो पक्षों की अगर बात की जाए, पक्ष विपक्ष, केंद्र सरकार की तरफ से अगर हो सकता है तो ऐसा कुछ हो, लेकिन जो भी कार्रवाई हुई है और कहीं ना कहीं एक मतलब इस पर अलग अलग लोगों की अलग अलग प्रतिक्रिया होती है। लोग कहते हैं कि जितने भी पक्ष के नेता हैं वो सब दूध से धुले हुए हैं, विपक्ष के नेता हैं उन पर तमाम आरोप लगते हैं, उन्हीं के पास से खेप बरामद होती है। तो उनके लिए एक बड़ा जो है बड़ी चुनौती है कि किस तरह से वो उसको जो है कन्वर्ट कर पाएंगे, क्योंकि वो सत्ता में है नहीं और उनके हिसाब से चीज़ें भी नहीं हैं।
हाँ, ब्लैक मनी कुछ तो निकलेगा, क्योंकि सरकार अब विपक्ष के लिए ही कर, शायद कर रही हो, उनका ब्लैक मनी निकालने के लिए कर रही हो, क्योंकि शायद अपनी तरफ वाले तो निकाल लें वो अपने जुगाड़ से कुछ, क्योंकि पिछली बार भी यही हुआ था, इस बार भी शायद यही हो।
2024 लोकसभा चुनाव को लेकर कहीं एक बड़ा एजेंडा तो नहीं सेट किया जा रहा है क्या कुछ मतलब किस तरह से आप देख रहे हैं इसे?
जी सर, एक एजेंडा वही आ जाएगा कि हमने ब्लैक मनी हटा दिया, क्योंकि जमाखोरी का पैसा ही होगा 2000 नोट का जिनके पास होगा, तो सरकार का ये बहुत बड़ा मुद्दा बन के आएगा कि हाँ हमने ब्लैक मनी को हटाया ये करके, नोटबंदी करके।
हमारे साथ हमारे सहयोगी राहुल हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि 2000 के नोट को लेकर जो कुछ खबर आ रही है उसको किस तरह से वो देख रहे हैं, क्या कुछ वो अनुमान लगा रहे हैं, कितना भाव पा रहे हैं कि ये केंद्र सरकार ने कुछ बेहतर कर रही है या लोगों को फिर से जो है नोटबंदी की तरह परेशान करने की स्ट्रेटजी है, क्या कुछ देख रहे हैं राहुल?
मेरे को लगता है शायद ठीक हुआ ये, क्योंकि दो हज़ार का नोट हम लेके जाते थे तो कोई हमें छुट्टा नहीं देता था, मतलब कि कोई चेंज नहीं दे पाता था, तो शायद जहाँ तक है ठीक है, बहुत बड़ा नोट था, तो वही हज़ार का नोट वापसी आना चाहिए। और जो इनका है ब्लैक मनी को वापसी लाना, तो क्या पता उसमें ये ठीक साबित हो। तो यही मेरा कहना है बस।
2024 लोकसभा चुनाव को लेकर इसमें कुछ ऐसा तो नहीं समझ में आ रहा है कि 2024 लोकसभा चुनाव के पहले एक तुरूप का इक्का फेंका गया हो?
बिल्कुल बिल्कुल, ये तो है ही। चुनाव को लेके पब्लिक का मतलब कि दिखाना है कि हमने ये भी काम किया, ये भी किया है। पहले नोटबंदी की थी, अब दो हज़ार के नोट बंद करना चाह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं है दो हज़ार चौबीस के चुनावों को लेके।
एक चीज़ और है, जो विपक्ष के नेता हैं, जैसे अभी अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि बिल्कुल अनपढ़ सरकार है और उस तरह से जो फैसले लिए जा रहे हैं वो खुद में ही कॉन्फिडेंट नहीं है, और पक्ष का ये कहना है, केंद्र सरकार की तरफ से ये दलीलें दी जा रही हैं कि ये नोटबंदी जो है ये कहीं ना कहीं उसको उस हिसाब से ना देखा जाए, ये फिर से जो है काले धन के खिलाफ एक सर्जिकल स्ट्राइक है। किस तरह से आप देखते हैं?
काला धन तो खैर वापसी नहीं आता, क्योंकि पहले भी नोटबंदी की थी तो काला धन शायद नहीं आया था वापसी।
तो मेरे को नहीं लगता ये काले धन की वजह से है और पता नहीं मेरे को लग रहा है ये इलेक्शन का ही एजेंडा है।
तो जैसा कि आपने देखा, हमने यहाँ पर तमाम लोगों से बातचीत की, तमाम हमारे न्यूज़ रूम के सहयोगी हैं, उन लोगों की अलग अलग प्रतिक्रिया हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि जो भी फैसला लिया गया है वो पूरी तरह से सही है। कुछ लोगों का ये कहना है कि फिर से एक गलत कदम उठाया गया है। लोकसभा चुनाव को लेकर लोग इसे एजेंडा भी मानते हैं और इसे जो है एक सर्जिकल स्ट्राइक की तरफ से केंद्र सरकार लगातार देख रही है और कहीं ना कहीं उनका ये मानना है कि जिस तरह से लगातार जो कार्रवाई हुई है विपक्ष को लेकर, सीबीआई ने जो कार्रवाई की है, ईडी ने जो कार्रवाई की है, इनकम टैक्स की तरफ से जो कार्रवाई की गई है, उससे कहीं ना कहीं एक बड़ा मैसेज देना चाहती है। जो नोटों की खेप बरामद होती थी जिसमें 2000 के नोट भारी तादाद में निकलते थे, तो उनको लेकर एक बड़ी कार्रवाई केंद्र सरकार मान रही है। विपक्ष इसको अलग तरह से देख रहा है। विपक्ष का एक ये कहना है कि 2024 चुनाव को लेकर एक तुरूप का इक्का फेंका गया है। अब इसमें क्या है क्या कुछ नहीं है, वो सब सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आने वाले वक्त के समय में जनता के जो रुझान आएंगे उससे बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। वीडियो जर्नलिस्ट Jatin Gupta के साथ Mayank Tiwari.